हेलो, नमस्कार दोस्तों, आज की रेसिपी है सोया चाप मसाला। बहुत टेस्टी इसे हम बनाएंगे, जैसे ढाबा होटलों में जैसा खाते हैं ना वैसा इसे हम बनाएंगे। इसका ग्रेवी भी आप देख सकते हैं कितना क्रीमी है और सोया चाप है ना वो भी एकदम एक एक परतें इसकी खुली हुई बनेगी, एकदम अच्छे से जूस को पिए हुए बहुत टेस्टी बनके तैयार होगा। बनाना आसान है, आप एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, बहुत टेस्टी रेसिपी बनके तैयार होगा। और हाँ, ये बिल्कुल वेज है, नॉन वेज नहीं है। बहुत सारे लोगों को ये डाउट रहता है कि सोया चाप नॉन वेज है, तो ये नॉन वेज बिल्कुल नहीं है, ये सोयाबीन से बना हुआ होता है। और अगर आपके आसपास ये नहीं मिल रहा है ना तो ऑनलाइन आप इसे बहुत आसानी से ख़रीद सकते हैं। हम भी इसे ऑनलाइन ही मंगाए हैं। तो यहाँ पे पाँच सोया चाप लिए हैं, इसके स्टिक को निकाल के हम कट कर लेंगे। तो आप इसे जैसे भी शेप में चाहे जितना बड़ा छोटा कट कर सकते हैं। हम इसे एक सोया चाप को तीन पीस में कट किए हैं और अभी देखेंगे इसके सारे परतें चिपकी हुई है एक दूसरे से, तो इसकी एक एक परतें अच्छे से खुल जाए इसके लिए हम इसे फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर हम यहाँ पे इसे सेलो फ्राई कर रहे हैं। गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखिएगा और इसे अच्छे से टाइम दीजिएगा फ्राई होने के लिए। फ्राई होने में हो सकता है आपका थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगे, लेकिन कोई बात नहीं। अगर आप इसे अच्छे से फ्राई नहीं करेंगे ना तो इसकी परतें खुलेगी नहीं, तो इसलिए इसको अच्छे से फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। जब तक इसकी परतें अच्छे से खुलेगी नहीं, मसाला अंदर तक नहीं जा पाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छा नेट जैसा दिखने लगा है सोया चाप के अंदर। ये अच्छे से फ्राई हो गया है और कलर भी बहुत सुंदर हो गया है। यहाँ पे मेरा सोया चाप बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, हम इसे निकाल लेंगे। पूरे चाप को हम निकाल लेते हैं और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा नेट जैसा बन गया है ना चाप में। तो पूरे चाप को निकाल लेते हैं, इसके बाद हम इसे मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पे पूरे चाप को हम निकाल लिए हैं और अब हम इसमें डालेंगे दो से ढाई चम्मच के करीब ये दही है, बिल्कुल खट्टा दही नहीं है, दही खट्टा नहीं लीजिएगा। और इसे अच्छे से फेंट के हम इसमें डाल लिए हैं। साथ में आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक भी डालेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और मिला के ढक के रख देंगे। इसके बाद हम ग्रेवी बनाएंगे। आप चाहे तो इसे ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन इसे थोड़ा सा मैरिनेट कर लेंगे ना तो अच्छे से ये सॉफ्ट बना रहेगा। तो यहाँ पे हम ग्रेवी के लिए तीन बड़े साइज के टमाटर लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा है ये कट कर लिए हैं हम। ढेर सारा हरे धनिया का डंडी लेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, ज़रूर डालिएगा इसे। और लहसुन ले लेंगे, तो थोड़ा सा ज़्यादा हम यहाँ पे लहसुन भी लिए हैं। इस सबको एक साथ पीस के एक पेस्ट बना लेंगे। और सेम पैन में हम ग्रेवी बनाएंगे। थोड़ा सा तेल रख लिए, बाकी तेल हम निकाल दिए हैं इसमें। और तीन छोटे-छोटे दालचीनी के टुकड़ा, एक साबुत लाल मिर्च और एक तेज पत्ता तोड़ के, एक बड़ी इलायची को क्रश करके डाल लिए हैं तोड़ के।
थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे और अब हम इसमें डाल लेंगे प्याज। तो तीन बड़े साइज के प्याज है ये, इसे हम चॉप कर लिए हैं। आप चाहे तो इसे पीस भी सकते हैं या फिर कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। प्याज को हमें अच्छे से भुनना है, ये ब्राउन हो जाए तब तक हम इसे भुनेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। तो अब इसमें सूखे मसाले डाल लेंगे। गैस को यहाँ पे बिल्कुल सिम कर दीजिएगा। और एक चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर यहाँ पे डालेंगे सबसे पहले। अगर आप चाहते हैं कि आपकी सब्ज़ी एकदम ढाबा जैसा दिखे या होटलों जैसा दिखे तो आपको कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालना होगा, इससे बहुत अच्छा कलर आता है। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच तीखा वाला लाल मिर्ची पाउडर डाले हैं। लास्ट में हम एक चम्मच इसमें बेसन डाले हैं, ज़रूर डालिएगा। और इसे हम थोड़ी देर भून लेंगे, मसालों को थोड़ी देर ऐसे ही भून लेंगे। और अब हम इसमें डाल लेंगे टमाटर, अदरक, लहसुन, धनिया की डंडी का जो पेस्ट बनाए थे, तो पूरे पेस्ट को हम यहाँ पे डाल लेंगे। थोड़े से पानी से हम जार को धो के भी डाल लेंगे। और यहीं पे टेस्ट के अनुसार नमक डाल लीजिए। नमक थोड़ा सा हम चाप में भी मिलाए हुए हैं तो ध्यान से नमक डाल लीजिए। और अब हमें मसाले को अच्छे से भुनना है तब तक जब तक मसाले से तेल अलग ना दिखने लगे तब तक आपको मसाले को भुनना है। आप चाहे तो बीच में कवर भी कर सकते हैं ताकि ये जल्दी भुना जाए। और यहाँ पे मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुना गया है, मसाले से तेल अलग दिखने लगा है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मलाई। दो चम्मच के करीब मलाई है, ये छाली है घर का दूध का जो छाली होता है ना वही हम डाल रहे हैं। फ्रिज में रखने से ये थोड़ा सा टाइट हो जाता है तो कोई बात नहीं, आप चाहे तो इसे फेंट के भी डाल सकते हैं, पर ये ऐसे भी मिल जाता है मसाले में अच्छे से। तो थोड़ी देर और हम इसे भून लेंगे। अगर आपको मलाई पसंद नहीं है तो आप यहाँ पे भी दही डाल सकते हैं। वैसे दही हम चाप में भी मिलाए हुए हैं, पर अगर आप मलाई पसंद नहीं करते हैं तो थोड़ा सा दही डाल लीजिए, इससे आपकी ग्रेवी का कलर और टेस्ट दोनों बढ़ जाता है। थोड़ा सा कसूरी मेथी भी हम क्रश करके डाल लेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। यहाँ पे हम सोया चाप डाल लेंगे और सोया चाप में हम दही मिलाए हुए हैं तो थोड़ी देर हमें इसे भुनना होगा। थोड़ी देर और अगर हम इसे भून लेंगे ना तो सोया चाप के अंदर ये मसाला अच्छे से आ जाएगा, इससे सोया चाप का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो थोड़ी देर आप इसे भून लीजिएगा। और यहाँ पे हम सोया चाप को मसाले के साथ थोड़ी देर भून लिए हैं, बहुत अच्छे से सोया चाप के अंदर मसाला आ जाता है। तो अब हम यहाँ पे पानी डाल लेंगे। पानी आप अपने पसंद से जैसा ग्रेवी पसंद करते हैं उस हिसाब से पानी डाल लीजिए। हम यहाँ पे करीब डेढ़ गिलास पानी डाले हैं, एक गिलास पानी डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि थोड़ी देर हम इसे पकाएंगे भी। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, डेढ़ गिलास पानी डाले हैं और अब हम इसे कवर कर देंगे। कवर करके चार से पाँच मिनट हम इसे स्लो टू मीडियम गैस पे पकाएंगे।
तो यहाँ पे पाँच मिनट कंप्लीट हो गया है। आप देख सकते हैं ग्रेवी गाढ़ी हो गई है और सोया चाप भी अच्छे से जूस को पी लिया है। इसकी एक एक परतें अलग हो गई है और अच्छे से इसने जूस को पिया हुआ है। अगर आप इसे अच्छे से फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ा सा टाइम दे के इसे नहीं बनाएंगे ना, तो ये ऊपर से तो अच्छा दिखेगा पर अंदर फीका फीका रहेगा। इसकी अगर परतें अच्छे से नहीं खुली तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना अच्छे से इसने जूस को पिया हुआ है। तो बहुत टेस्टी सोया चाप हमारा बनके तैयार है। ये तेज पत्ता हम यहाँ से हटा देते हैं, इसका काम हो चुका है। और अब हम इसमें डाल लेंगे गरम मसाला आधे चम्मच और ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके थोड़ी देर के लिए कवर करके छोड़ देंगे ताकि धनिया के पत्ता और गरम मसाले का फ्लेवर भी सब्जी में अच्छे से आ जाए। बहुत टेस्टी सोया चाप मसाला हमारा बनके तैयार है। बिल्कुल ढाबा होटलों में जैसा मिलता है ना वैसा देख के भी आपको पता चल रहा होगा। एक बार ट्राई कीजिएगा। ग्रेवी भी आप देख सकते हैं कितना क्रीमी है। तो बहुत टेस्टी ये बनके तैयार होता है। हम इसे सर्व कर लेंगे। बनाना भी आसान है, एक बार ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कैसा लगा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिएगा ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।